प्राजनाज सिंग जी ने जो प्रस्ताव रखा है उम्मै हमारे बास अब ठाकरे जी के विचार वाली शिव सेनाग के पार्टी इसे तरफ से पूरा समर्कम देता हूँ और पिछले दस सालों में हमारे अधरनिय प्रजान मंतरी जी ने इस देश का विकास किया इस देश को आगे बढ़ाया इस देश का नाम पुरी दुनिया में रोशन करने का काम किया देश की अर्थर वरस्ता को मजबूत किया और हमारे देश को एक नई पैचान बनाने का जो सपना था वो पूरा करने का काम किया और इसलिए कितने भी विपक्ष वालों ने जब अभी हमारे नितिश कुमार जी ने कहा कि यहाँ वहाँ जो गए है उनका क्या होने वाला है उन्होंने कहा है और कितना भी जुटे नरेटिव जुटी अफवाय फेला कर देश की जनता को गुम्रा करने की कोशिश की लेकिन ये जुटे नरेटिव जुटी अफवाय फेलाने वाले को देश की जनताने नकारा है और आदर्मिया प्रदान मंतरी जी को स्विकारा है उसमें डिटेल में मैं नहीं जाओंगा लेकिन यहाँ पर हमारे सबी उपस्तित नेताज कर रहे नड़ा जी है, राजनात सिंगी है, हमिज भाई है हमारे आदर्मिया जीद दादा जी है, वहाँ अभी सबी महानुबो है एक सियम है, वहाँ हमारे चंड़ा बाबु जी है, नितिश कुमार जी है और सबी मान्यवर और सबी इस सदन में उपस्तित फिर से सांसद बने है उनका मैं तह दिल से स्वागत करता हूँ और अभी निल्जन भी करता हूँ शेशना के बारे में इतना ही मैं कहूंगा कि शेशना और भारते जन्ता पार्टी एक विचारधारा, एक समान विचारधारा वाली पार्टी है बाएसर ठाकरे जी के नेतरुतों में हमारे जो गड़बंदन हुआ है ये गड़बंदन एक फेविकोल का जोड़ है ये बिल्गुल टुटेगा नहीं और लोकसभा के चनाव में जो हमारे आदर्मिया प्रजान मंतरी जी ने जो महनत की है जो सभाय लिए है जो उनकी जादू है वो जादू इस बार फिर लगाता तीसरी बार इस देश ने देखी है और इसलिए उनको मैं तीसरी बार प्रजान मंतरी बनने के लिए सिर्शना पार्टी की ओर से रिड़ई से मैं उनका स्वाज़त करता हूँ अभिनन्दन करता हूँ और शुब कामनाय देता हूँ और सिर्फ इतना है कहूंगा उनके लिए मैं उन्हें चार पंक्तिया पेश करना चाहता हूँ आपकी इजादत से मैं उस माटी का उर्क्ष नहीं जिसको नदियों ने सीचा है बंजर माटी में पलकर मैं मृत्तु से जिवन खीचा है मैं पत्तर पर लिखी इबारत हूँ शीसे से कब तक तोड़ोगे मिटने वाला मैं नाम नहीं तुम मुझको कब तक रोकोगे दस साल जो काम किया है उसके गवाब सब है अज इसलिए लोगों ने विकास को मैत्व दिया है और जो विपक्ष के लोग सिर्फ राजनिती करते थे उनको उनके घर पर बिटा दिया है और फिर एक बार तीसरी बार मोदी जी हैट्रिक करेंगे मैं उनका अभिनादन करता हूँ मैं उनको बहुत बहुत शुप काम नहीं देता हूँ धन्यवाद त्राजनाशी जी ने जो प्रस्ताव रका है मैं हमारे बाया सब ठाकरे जी के विचार वाली शिव सेनाग के पार्टी इसे तरफ से पूरा समर्कम देता हूँ और पिछले दस सालों में हमारे आधरनिय प्रजान मंतरी जी ने इस देश का विकास किया इस देश को आगे बढ़ाया इस देश का नाम पुरी दुनिया में रोशन करने का काम किया देश की अर्तवरस्ता को मजबूत किया और एक हमारे देश को एक नई पैचान बनाने का जो सपना था वो पूरा करने का काम किया है और इसलिए कितने भी विपक्ष वालों ने जब अभी हमारे मितिश कुमार जी ने कहा कि यहाँ वहाँ जो गए है उनका क्या होने वाला है उन्हें कहा है और कितना भी जोटे नरेटिव जोटी अफवाए फेला कर देश की जनता को गुंड़ा करने की कोशिश की लेकिन ये जोटे नरेटिव जोटी अफवाए फेलाने वाले को देश की जनता ने लका रहा है और आदर्मिय प्रदाद मंत्री जी को सुटारा है उसमें डिटेल में मैं नहीं जाओंगा लेकिन यहाँ पर हमारे सबी उपस्तित नेता जी है नड़ा जी है, राजनात सिंगी है, अमिज भाई है हमारे आदर्मिय अजिद जादा जी है वहाँ अभी सबी महानुदो है एक सियों है, वहाँ हमारे चंड़ा बाबुजी है नितिश कुमार जी है और सबी महान्यवर और सबी इस सदन में उपसे फिर से सांसद बने हैं उनका मैं तह दिल से स्वागुत करता हूँ और अभे मिन दन भी करता हूँ शूशना के बारे में इतने ही मैं कहूंगा कि शूशना और भारते जन्ता पार्टी एक विचारधारा, एक समान विचारधारा वाली पार्टी है बाहर से ठाक्रे जी के नेतरूपों में हमारे जो गड़बंधन हुआ है ये गड़बंदन एक फेवी कोल का जोड़ है ये बिल्गल टुटेगा नहीं है और लोकसवा के चुनाव में जो हमारे आदम ये पजान मंतरी जी ने जो महनत की है जो सवाय लिए जो उनकी जादू है तो जादू इस बार फिर लगाता है तिसरी बार इस देश ने देखी है और इसलिए उनको मैं तिसरी बार प्रदान मंतरी बनने के लिए शुषिना पार्टी की ओर से रिड़ई से उनका स्वाज़त करता हूँ अभिनंदन करता हूँ और शुब कामनाय देता हूँ और सिर्फ इतना है कहूंगा उनके लिए मैं उन्हें चार पंक्तिया पेश करना चाहता हूँ आपकी उज़ादत से मैं उस माटी का उर्क्ष नहीं जिसको नदियों ने सीचा है बंजर माटी में पलकर मैं मृत्व से जिवन खीचा है मैं पत्तर पर लिखी इबारत हूँ शिसे से कब तक तोड़ोगे मिटने वाला मैं नाम नहीं तुम मच को कब तक रोकोगी और दस साल जो काम किया है उसके गवाब अपन सब है और इसलिए लोगों ने विकास को मैत्व दिया है और जो विपक्ष के लोग सिर्फ राजनिती करते थे उनको उनके घर पे बिटा दिया है और फिर एक बार तीसरी बार मोदी जी हैट्रिक करेंगे मैं उनका अभिनन दुन करता हूँ मैं उनको बहुत बहुत शुब कामने देता हूँ धन्यवाज़